हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल techsahihai। तो फ्रेंड्स, आज फिर से आ गया हूं आप सबके सामने एक नई वीडियो लेकर। तो आप सारे लोग WhatsApp एप्लीकेशन का इस्तेमाल तो करते ही होंगे, तो आज का वीडियो इसी से रिलेटेड है। तो कई बार आपने देखा होगा कि WhatsApp पर आपके पास messages आते हैं, लेकिन आप उस टाइम पर किसी भी तरह से बिजी होने के कारण उनका रिप्लाई नहीं कर पाते हैं। मान लीजिए आप ड्राइविंग कर रहे हैं या आप कोई इंपॉर्टेंट वर्क कर रहे हैं और उस टाइम पे कोई WhatsApp का मैसेज आपके पास आ जाता है तो आप उसका रिप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो इसी का सॉल्यूशन आपको मिलेगा इस वीडियो में। मैं आपको बताऊंगा कैसे आप WhatsApp से Auto reply को इनेबल कर सकते हैं और ऑटो में अपने messages का रिप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके सामने लेकर आता रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ऑटो WhatsApp reply के लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने गूगल प्ले स्टोर अपना ओपन कर लेना है और यहाँ से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। कौन सा एप्लीकेशन है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप सर्च कीजिए व्हाट्स ऑटो। जैसे आप सर्च कर लेंगे व्हाट्स ऑटो तो ये एप्लीकेशन आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड किया हुआ है। जैसे आपका डाउनलोड कंप्लीट हो जाए तो यहाँ से आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेने। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को आपको मिलता है व्हाट्स ऑटो का। तो सबसे पहले यहाँ पर होम पेज है। तो होम पेज में सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलता है ऑटो रिप्लाई ऑफ, यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आपने ऑन कर लेना है। जैसे आप ऑन करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन एक्सेस के लिए पूछा जाएगा, आपको नोटिफिकेशन एक्सेस इसका इनेबल करना है। तो देखिए सेकंड लास्ट में यहाँ पर आपको व्हाट्स ऑटो का एप्लीकेशन दिख रहा है और इसका नोटिफिकेशन यहाँ से आप इनेबल करके इसको अलाउ कर दीजिए, जिससे क्या होगा आपके पास नोटिफिकेशन जो है वो आना शुरू हो जाएंगे। अब आपने क्या करना है, अब आपने यहाँ से सिंपल बैक कर लेना है। अब Auto reply देखिए आपका ऑन हो चुका है और इसके नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा ऑटो रिप्लाई टेक्स्ट। तो यहाँ पर क्या है कि पहले से ही कुछ टेक्स्ट जो है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर पेंसिल का साइन दिख रहा होगा तो यहाँ पर आप इसको चेंज कर सकते हैं। कस्टम मैसेज जो आप लिखना चाहते हैं वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके नीचे आपको कुछ ऑलरेडी यहाँ पर सजेस्टेड टेक्स्ट दिखाता है जो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। I am busy, text you later, I am driving, text you later, कुछ इस तरह के यहाँ पर ऑटो में आपको पहले से ही दिए हुए हैं। तो यहाँ पर आप इनमें से भी सेलेक्ट कर सकते हैं या आप कस्टम अपना मैसेज भी बना सकते हैं।
अब हम इसके आगे चले जाते हैं, आगे की बात करते हैं। तो सेकंड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कॉन्टैक्ट्स। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर है एवरीवन। अगर आप एवरीवन पर सेलेक्ट करते हैं तो जितने भी आपके WhatsApp कॉन्टैक्ट हैं सबके लिए आपका Auto reply जो है वो वर्क करेगा। इसमें क्या है, जब आप WhatsApp पर अवेलेबल नहीं हैं तभी आपका Auto reply का मैसेज send होगा। मान लीजिए आप WhatsApp चला रहे हैं, WhatsApp आपने ओपन किया है और उस टाइम पे आपको किसी का मैसेज आता है तो Auto reply उस समय send नहीं होगा। सेकंड यहाँ पर ऑप्शन है माई कॉन्टैक्ट लिस्ट। तो आप यहाँ पर अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट जो आपकी WhatsApp की है वहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो नीचे देखिए यहाँ पर आपको प्लस का आइकन बना हुआ दिख रहा होगा। आप प्लस के आइकन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स का एक्सेस के लिए आपको पूछा जाएगा, तो आपने यहाँ पर अलाउ कर लेना है। अब देखिए जैसे आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो जितने भी आपके WhatsApp के कॉन्टैक्ट्स हैं वो सारे यहाँ पर शो होने लगेंगे। तो यहाँ पर आप वन बाई वन जो है सेलेक्ट कर सकते हैं जिस भी कॉन्टैक्ट के लिए आपको Auto reply ऑन करना है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलता है एक्सेप्ट माई कॉन्टैक्ट लिस्ट। इस ऑप्शन में क्या है, इस ऑप्शन में भी आपके पास प्लस का आइकन में आप क्लिक करेंगे तो कॉन्टैक्ट लिस्ट आएगी, लेकिन यहाँ पर आप जिसको सेलेक्ट करेंगे उसको Auto reply का मैसेज नहीं जाएगा। जो पहला ऑप्शन था माई कॉन्टैक्ट लिस्ट, उसमें आप जिसको सेलेक्ट करेंगे उसको Auto reply का मैसेज जाएगा, बाकी लोगों को नहीं जाएगा। और एक्सेप्ट माई कॉन्टैक्ट लिस्ट अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो जिसको आप सेलेक्ट करेंगे उसको Auto reply का मैसेज नहीं जाएगा और जिसको सेलेक्ट आप नहीं करेंगे उसको Auto reply का मैसेज जाएगा। फोर्थ यहाँ पर ऑप्शन आपको मिलता है एक्सेप्ट माई फोन कॉन्टैक्ट। तो यहाँ पर इसमें क्या आपको जानकारी मिलेगी, अगर आपका फ़ोन कॉन्टैक्ट में नहीं है कोई सेव तो उसको Auto reply का मैसेज send हो जाए। मतलब जितने लोग आपके WhatsApp पर ऐड हैं उनको Auto reply का मैसेज नहीं जाएगा। और अगर कोई ऐसा आदमी आपको WhatsApp पर मैसेज करता है जो आपके कॉन्टैक्ट में सेव नहीं है या कोई अननोन पर्सन आपको WhatsApp पर मैसेज करता है तो उसको Auto reply यहाँ पर send हो जाएगा अगर आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है ग्रुप्स के लिए। तो यहाँ पर आप इसको अपने WhatsApp के ग्रुप के लिए भी इनेबल कर सकते हैं। इसके सामने देखिए आपको सेटिंग का साइन बना हुआ दिख रहा होगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ सेटिंग में क्या है। तीन सेटिंग यहाँ पर आपको मिलती है। पहले आपको मिलती है ऑल ग्रुप्स, जितने भी आपके WhatsApp ग्रुप हैं अगर आप सबको Auto reply भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। नेक्स्ट ऑप्शन है माई ग्रुप लिस्ट। आप यहाँ पर अपनी जो भी ग्रुप लिस्ट है, आप ग्रुप का नाम लिखिए अपना, तो वो ग्रुप सेलेक्ट हो जाएगा, सिर्फ उसी ग्रुप को आपका Auto reply send होगा। थर्ड ऑप्शन है एक्सेप्ट माई ग्रुप लिस्ट। अब यहाँ पर आप जिस भी ग्रुप को सेलेक्ट करेंगे उस ग्रुप को Auto reply नहीं जाएगा। तो ये ग्रुप के लिए सेटिंग्स थी। इसके आगे देखिए यहाँ पर स्टैटिक्स है। तो स्टैटिक्स में यहाँ पर आपको दिखाएगा कि अब तक कितने Auto reply आपके send हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप स्टैटिक्स से चेक भी कर सकते हैं। इसके बाद आप ऊपर देख रहे होंगे थ्री डॉट्स आपको यहाँ दिख रहे हैं। तो यहाँ पर आपको हेल्प सपोर्ट मिल जाएगा, वीडियो ट्यूटोरियल मिल जाएगा और इसकी सेटिंग मिल जाएंगी।
इसके सामने आपको डायरेक्ट मैसेज का एक ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पर क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप डायरेक्ट फ़ोन नंबर लिख कर और अपना मैसेज टाइप करके send कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जैसा कि पढ़ सकते हैं, send message to anyone without saving their contacts. तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट सेव करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आप किसी ऐसे आदमी को मैसेज भेजना है जिसको सिर्फ एक ही बार आपका काम है, आपको मैसेज भेजना है और उसके बाद वो कॉन्टैक्ट आप अपने मोबाइल पर सेव नहीं करना चाहते हैं, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर वो फ़ोन नंबर डाल के मैसेज टाइप करके send कर सकते हैं। इसके सामने आपको दिख रहा होगा नोटिफिकेशन। तो नोटिफिकेशन पे देखिए जितने लोगों को आपका Auto reply send हुआ है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसे अभी मैंने Auto reply ऑन कर दिया था तो यहाँ पर मेरा मैसेज आया है, तो यहाँ पर simple auto reply automatically send हो चुका है। तो दोस्तों बस ये था हमारा आज का शॉर्ट एंड सिंपल वीडियो। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। बहुत सारी जगहों पर आपके यूज आ सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर मैं आप सबके सामने आता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।